Hello guys, welcome to my channel. I am Shashank Tiwari and this is my another video. So guys, आज का जो वीडियो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। अगर आपके पास भी एक ऐसा स्मार्टफोन है जिसमें 3.5 mm का audio jack नहीं है और सिर्फ type c port ही है, तो आप भी अगर चाहते हो इसमें ईयरफोन कनेक्ट करना या आप चाहते हो ऐसी बोया माइक को उस स्मार्टफोन में कनेक्ट करना, तो वो कैसे पॉसिबल है वही मैं आपको बताऊँगा आज के इस वीडियो में। दोस्तों 3.5 mm के जैक को रिमूव करने के बाद अब मार्केट में एक चीज़ बहुत ही फेमस है स्मार्टफोन के लिए, जितने भी type c port वाले स्मार्टफोन हैं उसके लिए दोस्तों एक connector बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गया है आजकल, जो ट्रेंडिंग भी है और हर कोई इसे परचेस कर रहा है। ये है दोस्तों type C to 3.5 mm jack वाला एक connector, जिसके एक एंड में आपको type c port मिलता है और नेक्स्ट एंड में आपको 3.5 connector मिलता है। तो इसके हेल्प से आप किसी भी type c port वाले स्मार्टफोन में 3.5 mm के इनपुट वाले कोई भी वायर को, माइक को, ईयरफोन को, सब कुछ आप कनेक्ट कर पाओगे बहुत ही ईजिली। तो अगर आप भी चाहते हो इसका ट्यूटोरियल देखना तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखना। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and also hit the bell icon. So let get started. तो यहाँ पे दोस्तों हमारे पास है ये एक connector, जैसे कि बॉक्स में मेंशन है USB C headset jack adapter. दोस्तों इसके हेल्प से आप किसी भी स्मार्टफोन में इसको यूज़ कर पाओगे और 3.5 mm का जैक ले पाओगे। ये USB type C to 3.5 mm का एक connector है और यहाँ पे ये बहुत ही हेल्पफुल है। ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों बहुत से लोगों के काम आने वाला है, क्योंकि आजकल जितने भी फ़ोन है उसमें दोस्तों 3.5 mm jack को रिमूव कर दिए हैं और सिर्फ type c port ही रहता है। बट ऐसी कंडीशन में अगर आप क्रिएटर हो या आपको वॉइस ओवर करना है तो बोया माइक है या और भी जैसे ईयरफोन्स हैं वहाँ पे आपको इसकी नीड होगी। तो ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस बॉक्स कंटेंट में हम लोग को सिर्फ एक connector मिलता है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ये दोस्तों बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी तो नहीं बट तब भी बहुत ही अच्छा है। इसी के साथ साथ मार्केट में बहुत से चीप प्राइस के भी connector हैं, बट दोस्तों अगर आपका फ़ोन सैमसंग का है तो आपको यही परचेज़ करना पड़ेगा, क्योंकि सैमसंग का फ़ोन वैसे लोकल connector को सपोर्ट नहीं करता। इसीलिए दोस्तों मैंने इसको परचेज़ किया है और आगे मैं आपको इसकी प्राइसिंग भी बताऊँगा। तो फिलहाल यहाँ पर ये है 3.5 mm का पोर्ट और ये है type c port. तो ये दोनों ही दोस्तों हम लोग को पोर्ट मिल जाते हैं। और ये है हमारा सैमसंग S20 FE। इस फ़ोन में भी दोस्तों आपको type c ही मिलता है, 3.5 mm jack नहीं है। तो इसीलिए दोस्तों मैंने इस connector को परचेज़ किया है और अब इस connector की हेल्प से आप ईयरफोन, बोया माइक कुछ भी कनेक्ट कर पाओगे। तो यहाँ पे मैं आपको ट्यूटोरियल दिखा देता हूँ। जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये है हमारा स्मार्टफोन और अब मैंने type c port को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है और इसका जो नेक्स्ट एंड है दोस्तों 3.5 mm jack, वो आप कनेक्ट कर सकते हो किसी भी ईयरफोन या 3.5 mm डिवाइस से। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जैसे ही मैंने कनेक्ट किया यहाँ पे वॉल्यूम आ गया है, मतलब ये ईयरफोन कनेक्टेड है। और अब आप दोस्तों बहुत ही ईजिली इसमें गाना सुन पाओगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके का यह सेटअप हुआ है जहाँ पे इस connector की हेल्प से हम लोग कोई भी सॉन्ग प्ले कर पाएंगे। और अब मैं आपको लाइव एक एग्जांपल दिखा देता हूँ कि ये जो दोस्तों मैंने सॉन्ग प्ले किया, ये जो भजन है, अब ये डायरेक्ट ईयरफोन में इसकी वॉइस आएगी।
तो जैसा कि आपने देखा, जैसे मैं माइक का मूवमेंट कर रहा था वॉइस अप डाउन हो रही थी, मतलब वॉइस ईयरफोन के थ्रू आ रही है। तो अब मैं यहाँ पे डिस्टेंस को थोड़ा और बढ़ा देता हूँ ताकि आपको और अच्छा एक्सपीरियंस मिल पाए कि ये जो वॉइस है ये दोस्तों ईयरफोन के थ्रू ही आ रही है।
फीचर्स होते हैं और भी दोस्तों कुछ
तो जैसा कि आपने देखा, इस connector के हेल्प से हम लोग बहुत ही ईजिली अपने ईयरफोन को कनेक्ट कर पाए। बट अब दोस्तों बारी आती है बोया माइक की, और इसको टेस्ट करने का जो मेथड है वो कुछ अलग है, क्योंकि माइक के थ्रू आप नहीं इसको टेस्ट कर पाओगे। तो यहाँ पे मैंने बोया माइक को कनेक्ट कर दिया है, और अब आपको अगर पता करना है कि ये माइक कनेक्टेड है कि नहीं, तो यहाँ पर मैं आपको कैमरा ओपन करके दिखाऊंगा। ये जो वीडियो की वॉइस रिकॉर्ड होगी वो एक्सटर्नल माइक से होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जब मैं वीडियो पर क्लिक करूँगा लिख के आ रहा है रिकॉर्डिंग ऑडियो थ्रू हेडसेट, मतलब ये जो एक्सटर्नल माइक है इसके हेल्प से ही हमारी जो वॉइस है वो रिकॉर्ड हो रही है। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, जैसे ही मैंने क्लिक किया रिकॉर्डिंग ऑडियो थ्रू हेडसेट, ये चीज़ आपको अगेन एंड अगेन बताएगा और इसका मतलब है कि आपकी जो एक्सटर्नल माइक है वो कनेक्टेड है। तो अब मैं यहाँ पे एक सैम्पल वीडियो भी रिकॉर्ड कर लेता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अभी ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है ये इसी एडाप्टर के थ्रू हो रही है और इस connector के हेल्प से मैं यहाँ पे बोया माइक को इस फ़ोन से कनेक्ट कर पाया हूँ। और ये है हमारा फ़ोन जिसमें हम लोग को 3.5 mm का jack नहीं मिलता है, बट इस connector के हेल्प से ये जो रिकॉर्डिंग है इस पर हम लोग एक्सटर्नल माइक का यूज़ कर पा रहे हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अभी ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है ये इसी एडाप्टर के थ्रू हो रही है और इस connector के हेल्प से मैं यहाँ पे बोया माइक को इस फ़ोन से कनेक्ट कर पाया हूँ। और ये है हमारा फ़ोन जिसमें हम लोग को 3.5 mm का jack नहीं मिलता है, बट इस connector के हेल्प से ये जो रिकॉर्डिंग है इस पर हम लोग एक्सटर्नल माइक का यूज़ कर पा रहे हैं।
तो यहाँ पे आपने इसका रिजल्ट देखा, इसका जो आउटपुट है वो मुझे बहुत ही कमाल का लगा। और इस connector के हेल्प से आप किसी भी type c port वाले स्मार्टफोन में 3.5 mm का यूज़ कर पाओगे। और अगर बात करें इसके प्राइसिंग की, तो ये वाला connector दोस्तों थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है, बट मैंने इसको टू फिफ्टी रुपीज़ में परचेस किया है। बट कोई भी प्रोडक्ट लेने से पहले कोई भी connector आप एक बार चेक कर लेना कि आपके स्पेशली मोबाइल में, आपके डिवाइस में वो काम कर रहा है कि नहीं। Hope you like this video, please like and subscribe my channel. Thanks.